नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने YouTube channel big online Guru में। दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप कॉमन सर्विस सेंटर अर्थात CSC Portal se bijli ka bill kaise jama करेंगे और उसकी रसीद को प्रिंट कैसे करेंगे, इसके बारे में मैं आज की इस video में आपको बताऊंगा। तो बने रहिए video में और video को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने CSC Portal है वो ओपन है और इसे यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप बिजली का बिल कैसे जमा करेंगे, रसीद कैसे प्रिंट करेंगे। तो इसके बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझाऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप video को पूरा देखिएगा, तभी आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर मैं अपने CSC Portal को यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। CSC Portal को यहाँ पर लॉगिन करने के बाद जो CSC Portal का जो इंटरफेस है वो इस तरीके से आपके सामने ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो इंटरफेस है CSC Portal का वो इस तरीके से आपके सामने शो होता होगा। तो इसमें आप देख पाएंगे जो कुछ कॉमनली जो सर्विसेज हैं वो ऊपर की तरफ यहाँ पर शो होती रहती हैं, जैसे कि यहाँ पर agriculture, banking, government, insurance, electricity, FASTag, इस तरीके से बहुत सारी जो कुछ कॉमनली जो सर्विसेज हैं वो यहाँ पर शो होती रहेंगी, जो कि यहाँ पर मूव होती रहती हैं। ज्यादा सर्विसेज में जाना तो आप सर्विसेज पे क्लिक करके आप जा सकते हैं। और फिलहाल इसी इन्हीं ऑप्शन में आपको एक इलेक्ट्रिसिटी का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, जो बिजली बिल जहाँ जहाँ से जमा करना है आपको बिजली का बिल, तो वहाँ पर वो ऑप्शन आपको इन्हीं सर्विसेज में मिल जाएगा, इसी लिस्ट में मिल जाएगा। अगर इसमें आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पर जो सर्च बार दिया है इस पर आप इलेक्ट्रिसिटी टाइप करके उस ऑप्शन को आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और सर्च करने के बाद वो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो उस पर आप क्लिक कर देंगे। तो जो इलेक्ट्रिसिटी का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने जो इलेक्ट्रिसिटी का जो पेज है जो CSC Portal में वो इंटरफेस है वो आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। तो इसमें आप देख पाएंगे साइड की तरफ इलेक्ट्रिसिटी जो है वो यहाँ पर शो हो रही है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन शो हो रहे हैं, जैसे कि फेवरेट बिलर्स, बिल पेमेंट्स और ओटीएस सर्विस। फेवरेट बिलर्स वो होते हैं जो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, जो कि हर टाइम आप बिजली का बिल जमा करते रहते हैं एक ही वितरण विद्युत वितरण कंपनी से, तो वो आप सिलेक्ट कर लेते हैं, वो इसमें आप शो हो जाएगी। उसके बाद ओटीएस सर्विस वो होती है जो कि वन टाइम के लिए होती है, जैसे कि बिजली के ब्याज दरों में अगर छूट आती है होती है, कभी गवर्नमेंट की तरफ से चलती है, तो वो ओटीएस सर्विस में उसके द्वारा जो बिल है वो जमा होता है। और यहाँ पर बिजली का बिल जो जनरल टाइप सामान्य रूप से जमा करते हैं तो वो कैसे जमा करते हैं, तो यहाँ पर जो बिजली का बिल जमा करने के लिए बीच में जो ऑप्शन दिया है बिल पेमेंट, इस पे आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करते ही यहाँ पर साइड की तरफ जो जितनी भी विद्युत वितरण कंपनियां हैं वो यहाँ पर शो हो जाएंगी। और शो होने के बाद आपके क्षेत्र में जो विद्युत वितरण कंपनी हो वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर अगर आपको ये नहीं मिल रही हो, ढूंढने में दिक्कत हो रही हो, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ जो सर्च बार दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो स्टेट है तो वो अपना स्टेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, अपना राज्य यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उत्तर प्रदेश को सिलेक्ट यहाँ पर मैंने कर लिया है। जो भी आप अपना राज्य सिलेक्ट कर लेंगे तो उसमें जितनी भी विद्युत वितरण कंपनियां होंगी वो इस तरीके से यहाँ पर शो हो जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने उत्तर प्रदेश को सिलेक्ट किया तो उत्तर प्रदेश में जितनी भी विद्युत वितरण कंपनियां हैं वो यहाँ पर शो होने लगी हैं। और मेरे क्षेत्र में जो विद्युत वितरण कंपनी है वो है यहाँ पर मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड। तो यहाँ पर ये शो हो रही है तो मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर दूंगा। आपके क्षेत्र में जो भी विद्युत वितरण कंपनी हो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। और सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से साइड की तरफ ये यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा आपको सीए नंबर करके, यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा। इसमें आप अपना जो अकाउंट नंबर है, अकाउंट आईडी है, वो यहाँ पर आप डालेंगे, यानी कि जो आपकी कनेक्शन संख्या होती है, जो आपकी अकाउंट आईडी करके आपके बिल पे दी होगी, या फिर आपको जो कनेक्शन के लिए आपको रसीद मिली होगी उस पर भी आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया होगा, और या फिर आपका जो मीटर से जो रीडिंग करके जो बिल निकलता है तो उसमें भी आपको यहाँ पर अकाउंट आईडी करके या अकाउंट नंबर करके यहाँ पर नंबर दिया होगा, वो नंबर यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। अकाउंट आईडी को यहाँ पर एंटर करने के बाद नीचे की तरफ जो ऑप्शन है फैक्स बिल, इस पे आप क्लिक कर देंगे। और क्लिक करते ही यहाँ पर आपके जो भी जितनी भी डिटेल है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर कस्टमर का नाम, सीए नंबर, अकाउंट आईडी यहाँ पर शो हो जाएगी और कितना अमाउंट है जो कि आपको जमा करना है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे अमाउंट पेबल यहाँ पर तीन हजार नवासी यहाँ पर शो हो रहा है। तो इस तरीके से आपका जो जितना भी बिजली का बिल होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। और इसको जमा करने के लिए नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर दिया है एंटर अमाउंट, तो जितना भी बिल आपका जहाँ यहाँ पर शो हो रहा हो वो यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। ये पहले से एंटर होकर के आ जाएगा, अगर नहीं होकर के आता है तो यहाँ पर आप अलग से टाइप करके इसको एंटर कर देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। अगर यहाँ पर आप पूरा बिल जमा नहीं करना चाहते हैं, अगर बिल को कम जमा करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर तीन हजार नवासी है, अगर आप आधा बिल जमा करना चाहते हैं, जैसे कि अभी आपके पास पैसे नहीं है, कम पैसे हैं, तो आप सोच रहे हो कि मैं बिल को अभी दो हजार जमा कर दूं, बाकी रुपए मैं बाद में जमा करूंगा, तो यहाँ पर आप कम बिल भी जमा कर सकते हैं। और कम बिल में आप मिनिमम बिल है वो आप सात सौ बहत्तर से कम नहीं कर सकते, सात सौ बहत्तर से ऊपर करना है, वो यहाँ पर मिनिमम पेबल जो अमाउंट है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर जैसे मैं यहाँ पर तीन हजार नवासी ना करके यहाँ पर मैं हजार रुपए यहाँ पर जमा करूंगा, बाकी का बिल मैं बाद में जमा करूंगा, तो मैंने यहाँ पर हजार रुपए एंटर कर दिया। अगर आप पूरा बिल जमा करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर तीन हजार नवासी जैसे शो हो रहा है तो यहाँ पे आप पूरा बिल, पूरा अमाउंट यहाँ पर एंटर कर देंगे। और यहाँ पर अमाउंट को एंटर करने के बाद नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर एंटर वॉलेट पिन, आपके जो CSC का जो वॉलेट पिन है जो आपने बनाया होगा वो यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। यहाँ पर वॉलेट पिन है जो आपके CSC का वो यहाँ पर इस तरीके से एंटर कर देंगे। और वॉलेट पिन को एंटर करने के बाद यहाँ पर जो पे करके आ गया और यहाँ पर जितना भी आपने जो अमाउंट है वो एंटर किया होगा वो यहाँ पर शो होकर के आ जाएगा। पे जैसे कि मैंने एक हजार रुपए यहाँ पर एंटर किया है तो पे एक हजार रुपए इस तरीके से यहाँ पर शो हो जाएगा और इस पे आप क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये प्रोसेस चलेगी और प्रोसेस चलने के बाद जो आपके बिजली का बिल है वो यहाँ पर इस तरीके से सक्सेसफुली यहाँ पे जमा हो जाएगा और जो उसकी जो रसीद है वो यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगी। इस तरीके से आप देख पाएंगे ये आपके सामने जो रसीद है वो यहाँ पे शो हो जाएगी, जो क्यूआर कोड वगैरह यहाँ पे आ जाएगा सब कुछ। और इसे आप यहाँ पर जो डाउनलोड पीडीएफ इसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो आपके यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और पीडीएफ में आपके लैपटॉप में यह सेव हो जाएगी। और उसके बाद इस तरीके से आप अपने बिजली का बिल है वो इस तरीके से जमा कर सकते हैं। और इसमें एक सुविधा और भी है, जैसे कि अगर आप इसे नहीं, अगर प्रिंट नहीं करते हैं या डाउनलोड नहीं करते हैं तो आप इसे अपने ईमेल पे भी सेंड कर सकते हैं किसी, या फिर अपने कस्टमर के ईमेल पे भी आप इसे सेंड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया है शेयर रिसिप्ट ऑन ईमेल, इस पे आप क्लिक कर देंगे और जिस ईमेल पे भी आप सेंड करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप ईमेल आईडी को एंटर कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर ईमेल आईडी को एंटर कर दिया है और शेयर पे क्लिक कर देंगे और शेयर करते ही जो रसीद है वो ईमेल आईडी पर पहुंच जाएगी। तो इस तरीके से आपकी जो रसीद है वो प्रिंट हो जाएगी। और इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि आप CSC Portal se bijli ka bill kaise jama करेंगे। तो I hope आपको ये video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई हो तो video को लाइक करना। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।